Sapno ka Divyalok AstroDreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, आज जानिए हस्त रेखा में कि जब आपकी हथेली पर स्वास्तिक का निशान होता है तो वह आपको क्या-क्या फल प्रदान कर सकता है, वह आपके भविष्य के बारे में क्या बताता है।
प्रिय दर्शकों, यदि आपकी हथेली की महीन या बड़ी रेखाएँ मिलकर के स्वास्तिक का चिन्ह हाथ में बनाती हैं तो यह चिन्ह बहुत ही शुभ चिन्ह माना जाता है।
यदि किसी के हाथ में स्वास्तिक का चिन्ह पाया जाता है तो ऐसे व्यक्ति को समझा जाता है कि इस पर साक्षात देवीय कृपा है, गणेश जी की, भगवान भोलेनाथ जी की, रिद्धि सिद्धि की कृपा है। यदि किसी के हथेली में बुध पर्वत पर स्वास्तिक का निशान हो तो ऐसा व्यक्ति कुशल वक्ता और उत्तम व्यापार करने वाला और व्यापार से धन अर्जित करने वाला होता है। ऐसे व्यक्ति की याददाश्त बहुत अच्छी होती है। यदि किसी व्यक्ति के गुरु पर्वत पर स्वास्तिक का निशान हो तो ऐसा व्यक्ति धर्मज्ञ होता है, धर्म की बातें करने वाला होता है और धर्म से ही व्यापार करके या धर्म से संबंधित कार्य करके धन की प्राप्ति करने वाला होता है। या आप ये कह सकते हैं कि जो धर्म गुरु बनते हैं अधिकतर उनके हाथों में भी गुरु पर्वत पे स्वास्तिक का निशान पाया जाता है। यदि किसी व्यक्ति के हथेली के चंद्र क्षेत्र में स्वास्तिक का निशान हो तो ऐसा व्यक्ति एक बहुत अच्छा हास्य कलाकार हो सकता है, ऐसा व्यक्ति अभिनेता हो सकता है, ऐसा व्यक्ति यात्रा करने वाला हो सकता है, एक बहुत अच्छा लेखक हो सकता है या पत्नी के द्वारा प्रेम किए जाने वाला व्यक्ति हो सकता है, यानी जिसकी पत्नी बहुत अपने पति को चाहने वाली होती है, यदि किसी के चंद्र क्षेत्र पर स्वास्तिक का निशान हो। और यदि ऐसा नहीं है तो उसमें कोई ना कोई ऐसी कला छिपी रहती है जिससे वह सबके मन को मोह लेता है। यदि किसी के राहु के स्थान पर स्वास्तिक का निशान पाया जाए तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में अपार सफलता प्राप्त होती है या धन अपार प्राप्त होता है, लेकिन एक उम्र गुजर जाने के बाद। किसी के शनि पर्वत पर स्वास्तिक का निशान हो तो ऐसा व्यक्ति न्यायप्रिय होता है, वकील बनता है, या फिर ऐसा व्यक्ति पंचायत का प्रधान या कुछ इस प्रकार से बनता है जो दूसरों के न्याय कर सके। उसे धन भी प्राप्त होता है यदि यह स्वास्तिक का निशान शुक्र पर्वत पर है तो ऐसे व्यक्ति को बहुतायात में धन प्राप्त होता है।
नृत्य गायन की कला भी प्राप्त होती है।
यदि उम्र की रेखा पर स्वास्तिक का निशान हो तो भी यह निशान बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा व्यक्ति ता उम्र जब जरूरत होती है तभी धन की ऐसे व्यक्ति को प्राप्ति हो जाती है, यानी धन के मामले में ऐसा व्यक्ति भाग्यशाली होता है। सूर्य पर्वत पर भी स्वास्तिक का निशान पाया जाना बहुत ही उत्तम होता है। हथेली में कहीं पर भी यदि स्वास्तिक का निशान पाया जाता है तो यह व्यक्ति के बारे में यही बताता है कि ऐसा व्यक्ति धर्मज्ञ होगा, ज्ञानी होगा, देवीय सहायता प्राप्त करने वाला होगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि हथेली में कोई भी ऐसा निशान ना हो जो इस स्वास्तिक के निशान को भंग करता हो।
यह निशान राजयोग कारक माना जाता है, यानी कि ऐसे व्यक्ति की राजाओं सी ठाट पाट होती है, जहाँ भी जाता है उसे हर सुविधा प्राप्त होती है यदि हथेली में स्वास्तिक का निशान हो। लेकिन यदि स्वास्तिक का निशान भंग हो या कोई दूसरा ऐसा चिन्ह हथेली पे उपस्थित हो
जो स्वास्तिक के चिन्ह के फलों को कम करता हो, अशुभ चिन्ह हो यदि हाथ में।
तो उस स्थिति में फिर इतना उत्तम फल इस स्वास्तिक के निशान का नहीं पाया जाता है। धन्यवाद। जय गुरुदेव।